आज में लिके आई हूँ आपके लिए अपना पाईटी वेर ड्रेस कलेक्सन आज मैं ने अपनी अलमारी लगाई तो उसमें से अपनी ट्रैस निकाले पाईटी वेर तो मैंने कहा आपसे सेयर करूं और वह पाईटी वेर ड्रैस सिफ गाउन है और इंडु बेस्टन जिन ने बेचे जाते हैं तो उसमें वह है और अनारकली सूट फ्रॉक सूट जो जैसे बोलते हैं सिर्फ वही है और नॉर्मल सूट नहीं है नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता तो जो मेरे पास गाउन और अनारकली सूट है तो आज मैं उसी का कलेक्शन आपसे सेर कर रही हू तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं यह है सबसे पहले लेया यलो ब्लू एंट और वाइट तीनो के लगा मिक्स काउन तीनो कलर है इस में और यह देखिए आप कितना घेर है इस काउन में बहुत घेर बहुत नीचे तो बहुत अच्छा गाउन लगता है फैने पर यह और इसकी यह देखिए एंब्रॉबडी पास से बैक पर भी है इसमें थोड़ा सा और इसकी चुन्नी बहुत हैवी थी पर शक्याद के है इसमें मेड्री में देखिए और नहीं बहुत नहीं आता है बदलब छोटी से चुन्नी आती है अच्छी नहीं लगती कि इसमें देखिये, चुण ये तना अच्छा लेशा लगाए चवड़ो चवड़ो इसमें और बर्ख भी है किनार उपर तो ये गाउन था मेरा फिर साइकेंड गाउन ये लाइट पिंक कलर का लाइट पीम कलर का बहुत अच्छा कलर है और द्यार होके इसको पहने तो बहुत अच्छा लोकाता है मजा जाता है फाइट्ल में यह जो कि एक कलर ऐसा है सभी पर अच्छा लगता है तो एक काउनी यह है देखिए आप यह इस तरह से इस गाउन के साथ चुन्नी नहीं आई थी लेकिन अलग से इसको कहरी की थी मैंने चुन्नी इसकी इस कब बैग भी देखिया कितना है भी बैग है बहुत प्यारा गाउन है और एक ड्रैस यह है ब्लू कलर की है और आई ड्रैस मुझे बहुत पसंद है काफी पशंद है बहुत ज्यादा मैंने यह पहनी है आई ड्रैस मुझे इसलिए पसंद है क्योंकि इसको पहनने पर बहुत अच्छा लोकाता है Simple Sover और मैंने बहुत पहना इसको और यह पहनने पर बहुत अच्रो पेता इस मेरी सबसे फेफ़रीट ड्रैस है Simple Sover और मैं च्पवाइस ही बात अच्छी मिल गई थी और लुक जो मैं पहनती हूँ तो जुलो काता है मुझे बहुत अच्छा लगता है इसका बैक देखिए तो ये ब्लू कलर की है इसमें ये थोड़ा सा डिजाइन है ये हैवी लग रहा है आपको कि हैवी होगा बहुत लाइट वेक्ट है तो ये गाउन भी काफी पुराना हो गया है गाउन बो मुझे बहुत असलना ही है और एक फ्रॉक सूट ये है मेरे पास येलो ब्लू कैसा लाना बिट्टू बहुत अच्छा थैंक यू येलो-ब्लू क्लर का ये है इसमें मैं ये इन डशीफ अलग से लगवाई थी और इसमें ये इस तरह कर द जायन है इछ है आप पता नहीं चुंथी जैसा है वर्टी क्ーム asking प्रेद्ट the जैन है है और बैक पर भी तो ये अच्छा लं लगता है हर्कि पूर्टी क्लिए और इसके साथ आया था ये चुन्नी, ब्लू एंड यलो कलर की चुन्नी आया थी, तो ये भी अच्छा है प्रॉप सूट, और एक ये गाउन है, बहुत डारी मस्ट गाउन, डार्क फिंक कलर की है ये, और इसका बर्क देखिए कितना अच्छा है, इस टान बर्क है, ये देखिए, बहुत अच्छा बर्क है और इसको पहनने पर भी हमें नैक पीस की जरूरत नहीं है, यू लगा लिजे, और सिर्क कालों में येरिंग्स का लिए, और हाथों में चूड़िया और रेडी है, तो में गाओं और एक घर्स है मेरा, यह ग्रीन करणा, यह मैं पैंती नहीं हूं, बस पुरा के हुए हुए है मेरी मदर इनलो नहीं है, दिलाइटी, अधिम मतर है, तो मेरी मिल पास whiskey साथ, एक सबना मेरी महीं हुए ही तो मतरु समय है, कि मत sudahश बढ़े, इस प्रिखेश की कफिड़ दे नहीं है क्या, गिलेजमा दो है, लेका धिलों चाहिए दो है, इस नम देखने बस भी estás可以, तो हम और यह तुछी हम हम दूँए है, ऐस समय म कापी टाइम से नहीं पहना है इसको और इसके चुन्ने नट की चुन्ने थे इसके नट की चुन्ने आज़ता है इस तरह से चुन्ने यह तो यह चुन्नी में भी वारत है तोड़ा अच्छी लेस लगी हुए और और एक ड्रेस मेरे पास यह है और इंज कलर का और ब्राउं तो इसके साथ इसकर्ट है क्यान समर में समर के लिए समर पार्टी के लिए बहुत अच्छा है एक तो कॉटन माटेरियल है ज्यादा है भी नहीं है क्योंकि जब हम समर में कहीं पार्टी में जाते हैं तो सोचते हैं कि कुछ लाइट सा पहन है तो बहुत अच्छा लोगाता है इसका यह स्कर्ट है नहीं बहुत अच्छा है यह इसकर्ट है लहंगा बोलिया यह इसकर्ट बोलिया और उसके ऊपर से यह कुट्टी बनवायी थी मैंने यह उसकी चुन्डी है चुन्डी प्लेन है बहुत सॉप्ट चुन्नी का और यह कुर्टी है तो इसको लहेंगा बोले या इसको डोले और एक ड्रेस यह है हमारे पास इंदु वेश्टन बोलते है इसको यह लगा लेते हैं इसका बर्ग बहुत प्यारा बर्ग है देखिए आप बहुत बारीक परक है पूरा डायमेंड तो इसको ऐसे और फिर यूँ नीचे तक आता है ये इसके नीचे आएगा लहेंगा ये लहेंगा कि इस ट्राइब इससे लहेंगा जाएगा ये चुनि कि अलग से लगाई थी क्योंकि ये प्लेन चुनि आएफिक सिफ यहां किनारा पर लेस लगी थे छारों तरफ लगा के थोड़ा सा हैधी चुनि मिल रही है प्लेंगे साह की साथथ थोड़ा हैंडी अच्ह लगता है तो यह है इस टाइब से तो यही था हमारा अनारकली इंडो गैस्टन गाउन का कलेक्शन तो आपको कैसे लगा कमेंट्स करके जरूर बताएगा और अगर पसंद आयो तो लाइक कर दीजे और सब्सक्राइब कर दीजे अगर हमारे चैनल पर नए है और सेट कीजे अपने फैमली के साथ फ्रेंड्स के साथ